Hello and welcome to Genius IAS. Five minute knowledge series में हम Constitution के ऊपर एक नई सीरीज शुरू कर रहे हैं, जहां पर Constitution के एक एक आर्टिकल को हम धीरे धीरे एक एक करके सारी चीजें समझेंगे और बहुत जल्दी, बहुत ही शॉर्ट में, बहुत ही आसान शब्दों में हम इस Constitution के बारे में समझने समझने की कोशिश करेंगे। ये Constitution जिसके बारे में हम सबको पता होना चाहिए, चाहे हम कोई एग्जाम दे रहे हैं चाहे नहीं दे रहे हैं, ये Constitution हमारे बेसिक लॉज हैं, बेसिक राइट्स हैं, बेसिक नॉलेज है हमारे Constitution, हमारे हमारे पूरे इंडिया के कानून की हम कह सकते हैं। ये तो सबको पता ही होना चाहिए। तो इसी के बारे में सबको अवेयर करने के लिए हम एक सीरीज लेके आ रहे हैं, जहां पर हर एक आर्टिकल की, हर एक छोटे से छोटे आर्टिकल को हम एक एक करके लेके चलेंगे। तो आज हम जब हम इसको शुरू कर रहे हैं Constitution को, तो सबसे पहले समझते हैं कि Constitution क्या है, संविधान क्या है, Constitution क्या है। Constitution को अगर छोटे से छोटे शब्दों में कहना चाहूं तो Constitution is the fundamental law of the land. अगर इसको बहुत कम शब्दों में और बहुत आसान शब्दों में अगर मुझे कहना हो तो Constitution को मैं कहूंगा Constitution is the fundamental law of the land. कि जो बहुत बेसिक लॉज हैं हमारे हमारे इंडिया के, वो Constitution है। किसी भी कंट्री के जो सबसे बेसिक लॉज होते हैं, जिस लॉ से बाकी सारे लॉ बनते हैं, वो वहां का Constitution होता है। जिस चीज से पावर मिले, तो बेसिक लॉज जिसमें है, फंडामेंटल लॉज जिसके अंतर्गत है, वो हमारा Constitution है। तो Constitution को अगर सिंपल बोलना हो तो fundamental law of the land. इस Constitution में आप बहुत सारी चीजें जब हम ये सीरीज करेंगे तो बहुत बार सुनने वाले हैं, जैसे आर्टिकल, पार्ट्स और schedules. आर्टिकल, पार्ट्स और schedules ये क्या हैं, इनको हम समझते हैं हमारे इसकी शुरुआत में ही, ताकि आगे हमें इनमें कोई दिक्कत ना आए। सबसे पहले शुरू करेंगे हम आर्टिकल से कि आर्टिकल होता क्या है। आर्टिकल से हम शुरू करते हैं कि आर्टिकल है क्या चीज। तो आर्टिकल को अगर हम समझने की कोशिश करें तो हमारे Constitution में जितने भी लॉज हैं, सीरियल नंबर वन से लेके one two three four five six three ninety five तक, ये सब articles हैं। एक इंडिविजुअल लॉ को, एक इंडिविजुअल सिलेक्शन को जो बेसिकली किसी चीज के बारे में बता रहा है या किसी एक पर्टिकुलर लॉ को डिफाइन कर रहा है, वो एक आर्टिकल है। तो जो भी सीरीज हमारी सीरियल नंबर चले Constitution में, अगर सिंपल शब्दों में समझे, काउंटिंग करके मैंने एक तीन सौ पिचानवे चीजें इसमें लिख दी, वो तीन सौ पिचानवे को अलग अलग करूं तो वो हर एक एक आर्टिकल है। तो सीरियल नंबर एक पे मैंने कुछ लिखा तो वो एक आर्टिकल हो गया, दो पे कुछ लिखा, दो एक आर्टिकल हो गया। तो ये हमारे होते हैं articles, ये होते हैं articles. अब इन्हीं articles में कुछ ऐसे होते हैं जो एक जैसे होते हैं। जैसे एक बुक होती है, बुक में क्या होगा, बुक अलग अलग चैप्टर्स में डिवाइड होती है। बुक क्या होती है, बुक अलग अलग चैप्टर्स में डिवाइड होती है। ऐसे ही Constitution में चैप्टर को हमने पार्ट नाम दिया। क्या नाम दिया? पार्ट।
जो बुक में चैप्टर का चैप्टर जो काम करते हैं, ऐसे ही Constitution में पार्ट वही काम कर रहे हैं कि एक जैसे articles को जब हम इकट्ठा कर दें उसको मैं एक पार्ट बोलूंगा, उसको मैं एक पार्ट बोलूंगा। तो एक पार्ट क्या हुआ, जिसमें एक जैसे कई आर्टिकल हो। अगर वो एक ही आर्टिकल एक जैसा है तो वहां पे ऐसा भी हो सकता है कि किसी किसी पार्ट में सिर्फ एक आर्टिकल हो, ऐसा भी हो सकता है कि किसी किसी पार्टी, आ, पार्ट में बहुत सारे आर्टिकल हो। तो एक पार्ट क्या है, जैसे बुक में चैप्टर होता है ऐसे ही Constitution में एक पार्ट होता है। उस पार्ट के अंदर मिलते जुलते सारे articles होंगे जो एक ही टॉपिक से डील करेंगे। जैसे हम इसकी शुरुआत में करेंगे हमारे पार्ट वन से रिलेटेड, तो पार्ट वन में यूनियन एंड इट्स टेरिटरी और इससे रिलेटेड चार आर्टिकल हैं, चारों हमारे पार्ट वन में आ जाएंगे। तो समझ में आया आर्टिकल और पार्ट में क्या डिफरेंस है। अब हम आते हैं शेड्यूल में। ये schedules क्या होते हैं? Schedules क्या होते हैं? Schedules होते हैं लिस्ट। इसको अगर मैं बहुत सिंपल में समझें तो शेड्यूल क्या है? शेड्यूल होती है लिस्ट, कि कोई भी लिस्ट जो हम Constitution में डालने के बजाय अलग से, जैसे कई बार हम अपेंडिक्स में, बुक में आपने देखा होगा पीछे अपेंडिक्स में हम उसको रख देते हैं, तो वो है लिस्ट। ये schedules हमारे क्या है? शेड्यूल हमारी लिस्ट है। जैसे हमारी शेड्यूल वन है, उसमें क्या है? List of union and its territories, उसकी लिस्ट दे दी। ऐसे ही शेड्यूल फोर को अगर हम देखें, शेड्यूल फोर क्या है? शेड्यूल फोर में उन सब की स्टेट की लिस्ट है और किस किस स्टेट से कितने राज्यसभा के मेंबर्स रहेंगे वो लिस्ट दी हुई है। तो schedules कुछ नहीं है, लिस्ट है। जो जो लिस्ट हमारा Constitution ऑलरेडी बहुत लंबा हो गया था, उसको और लंबा ना करने के लिए हमने क्या किया, जो लिस्ट थी उनको अलग से कर दिया। जहां पे भी लिस्ट है उन सबको अलग से हमने शेड्यूल में रख दिया। अब जो इंपॉर्टेंट बात इसमें रह गई वो ये रह गई, जब हमारा Constitution बना था तब हमारे Constitution में बाईस पार्ट थे, तीन सौ पचानवे articles थे और आठ शेड्यूल थे। लेकिन आज आर्टिकल को अगर हम देखें तो चार सौ पचास के आसपास हमारे articles हैं या 450 प्लस आर्टिकल है। ये बहुत चेंजिंग होते रहते हैं, तो आज के आर्टिकल आपसे कोई नहीं पूछेगा कि आज कितने हैं, तो इसीलिए ये बहुत चेंज होते रहते हैं। इसको यहीं रख दीजिए, चार सौ पचास के आसपास हम इसको एक राउंड फिगर लेके चलते हैं। पार्ट अगर हम देखें तो पार्ट आज के टाइम पच्चीस पार्ट्स हैं, जो बाईस थे जब Constitution बना था। आज, आज हमारे पास पच्चीस हैं और schedules हमारे पास टोटल बारह हैं आज के टाइम पे। नंबर ऑफ articles अगर नंबरिंग की बात करूं तो वन से लेके लास्ट नंबर कौन सा है, तो लास्ट नंबर तीन सौ पचानवे है। यह ध्यान रखना कि लास्ट आर्टिकल जो हमारा आज भी है वो तीन सौ पचानवे है। अब आप कहेंगे टोटल नंबर हम चार सौ पचास बता रहे हैं, लास्ट आर्टिकल ये है, तो कई articles को हमने बीच में ही इंक्लूड किया। जैसे सबसे फेमस अगर हम देखें आर्टिकल इक्कीस ए, राइट टू एजुकेशन, 21 में ही हमने एक और को इंट्रोड्यूस कर दिया 21 ए, तो यहां पे एक आर्टिकल बढ़ जरूर गया लेकिन नंबरिंग हमारी 395 तक ही रही। ठीक है, तो ये हमने कुछ बेसिक चीजें Constitution के बारे में जानी। अब हम इस Constitution सीरीज को शुरू करेंगे जहां पर एक एक आर्टिकल को समझने की कोशिश करेंगे। तो आप हमारे इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और लोगों तक ये पहुंचाइए कि ये Constitution के बारे में जानते हैं। चलो आज की, आज के लेक्चर को यहीं खत्म करते हैं। Thank you, take care, bye bye.